Hello everyone, my name is Prashant and you are watching New Indian Era. So finally आज बात करने वाले हैं एग्जामिनेशन के बारे में। Science, commerce, arts, class twelfth, class tenth, सभी स्टैंडर्ड के बच्चे इस वीडियो को देख रहे हो और बहुत से बच्चों के मन में बहुत सारे कंफ्यूजन, बहुत सारे डाउट्स, बहुत कुछ है, तो आज पूरा एग्जैक्टली क्लियर करता हूं। ये पूरी वीडियो देखना, तभी बाद में तुम लोग अपने कमेंट करना। और पूरी वीडियो देखने के बाद शायद आप लोग ना मेरे को एकदम अपोजिट समझोगे, बोलोगे कि अब ना प्रशांत भी भाई अभी सपोर्ट में हमारे नहीं है, ऐसा वैसा। बट कभी-कभी ना हमें रियलिटी बोलनी चाहिए, जो कि रियलिटी इंपॉर्टेंट होती है। तो आप लोग को एक गाइड करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि as a teacher, as a guider, mentor, educator मेरा फर्ज बनता है कि तुम्हें सच्चाई बताऊं, क्योंकि मैं गवर्नमेंट नहीं हूं, इतना ध्यान रखना। सो, आप जैसे ने सुना कि बहुत सारे लोगों ने प्रोटेस्ट किया, बहुत सारे लोगों ने प्रोटेस्ट करवाया और बहुत सारी चीजें हुई, बट एग्जैक्टली फिर भी एग्जामिनेशन का कोई भी रिजल्ट नहीं आया। अपने ही सेंटर में एग्जाम होने वाली थी, वो तो पहले भी होने ही वाली थी, पोस्टपोन्ड होगी कि नहीं होगी अभी कुछ फिक्स नहीं है। एंड offline एग्जामिनेशन अपने ही टाइम पर होगी, ये तो फिक्स बात है। तो खैर आखिरकार ये सारी चीजों का मतलब ही क्या बन रहा है, कुछ भी नहीं। सो, चलो आज आप लोग को ना एक रियलिटी बताता हूं कि एग्जैक्टली क्या सच में एग्जामिनेशन कैंसिल होगी। सुनो जरा ध्यान से। इस साल ना बिल्कुल भी कोई भी कोई भी ऐसे रीजन बिल्कुल भी नहीं है कि जिसकी वजह से एग्जामिनेशन को कैंसिल किया जाए। आपको पता है इंडिया में ना कोई भी ऐसा स्टेट नहीं है जो एग्जामिनेशन कैंसिल कर रहा हो, पहली बात, क्योंकि एग्जाम कौन कैंसिल कर सकता है, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, और कोई भी पार्टी ऐसा नहीं चाहेगी कि एग्जामिनेशन कैंसिल हो। तो हम क्या कर सकते हैं, तुम क्या कर सकते हो। अब तुम्हें मेरे ऊपर गुस्सा आएगा क्योंकि मैं बता रहा हूं, तो मेरी क्या गलती है, मेरा तो बताना फर्ज बनता है। So that's it, examination cancel नहीं होगी, ना दिल्ली गवर्नमेंट, ना यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, साउथ में कहीं भी नहीं हो रही है। यूनिवर्सिटी की एग्जामिनेशन चालू हैं, प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन चालू हैं, हर कुछ सब कुछ चालू है, एग्जामिनेशन अच्छे से हो रही हैं। हाँ, ये हम मान सकते हैं कि बहुत से बच्चों ने तीन चार महीने ही सिर्फ offline क्लास चली, उसके पहले ऑनलाइन क्लास थी। अब जो ये डिमांड है ना, जरा एक बार थोड़ा सा सेंस बनाओ कि जो तुम डिमांड कर रहे हो कि कैंसिल बोर्ड एग्जामिनेशन 2022, क्या तुम ये क्या सोच के कह रहे हो? मतलब पिछले साल का देख के कि पिछले साल के बच्चे पास हो गए तो हम लोग को भी पास करना मांगता है। वो कोई तो एक वायरल हो रही थी वीडियो कि भाई अभी <laughs> मैं इस कॉलेज से, फलाने ढिमाके कॉलेज से बिलोंग करता हूं, मेरा पेपर चालू है, अस्सी मार्क्स का पेपर है, दस मार्क्स मेरे को आता है, वो भी पेपर देने नहीं गया। भाई गजब बेइज्जती है, कुछ भी।
तो आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई इंसान भड़का के सारी चीजें करवा रहा है? ऐसे कुछ नहीं होता, इनसे कुछ भी नहीं मिलने वाला है। सच्ची बात बताऊं कि पूरी पॉलिटिकल पार्टीज और हर जगह पूरा स्टेट कोई भी एग्जामिनेशन कैंसिल करने की फिराक में नहीं है। मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाई भी थी कि नो वायलेंस वाली वीडियो, और ये जो प्रोटेस्ट करना इसका कोई रियल मतलब तो बनता ही नहीं है। मतलब अगर सच बात बताऊं तो अगर तुम्हें कैंसिल ही करवाना है तो उसके अलग तरीके हैं, बट क्या सच में कैंसिल एग्जामिनेशन होगी? यही चीज को मैंने इसके पहले वाली वीडियो में बताया था कि वायलेंस मत करो, प्रोटेस्ट करके एग्जाम कैंसिल नहीं करानी चाहिए। कोई वहां पे किसानों का आंदोलन नहीं चल रहा है लेके डंडा चल दिए, ठीक है। सो सिंपल सी बात है, ये चीजें हमें समझनी पड़ेगी एंड रियलिटी में फ्यूचर क्या है तुम लोग का वो सोचना पड़ेगा। क्या सच में क्लास ट्वेल्थ और class 10th का बोर्ड एग्जामिनेशन इतना इंपॉर्टेंट है? क्या सच में class 10th और class 12th पढ़ने वाले लोग दुनिया के सारी की सारी ऊंचाइयों को पा लेते हैं? आपको नहीं लगता कि भारत देश के अंदर 130 करोड़ पब्लिक अगर इस वक्त है तो सारे के सारे इंसान बारहवीं तो पास ही हैं, कुछ ही लोग हैं जो पास नहीं होंगे, जो बहुत ही नीचे के तबके से बिलोंग करते हैं। तो क्या उन सब बिल गेट्स बन गए, सब इलॉन मस्क बन गए क्या? ऐसे नहीं होता जनाब। जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए ना जिंदगी की लड़ाइयों से लड़ना पड़ता है। और इतना भी नहीं कि क्लास ट्वेल्थ class 10th ये सब कुछ इतना ज्यादा मतलब कि तुम इसके बिना जिंदगी में रह नहीं सकते हो। और अगर एक बात तुम सोच लो जरा, तुमने ये सोच भी लिया कि चलो एग्जामिनेशन जस्ट अभी कैंसिल कर देते हैं, जस्ट कैंसल्ड, इसी वक्त न्यूज आई एग्जामिनेशन कैंसल्ड, क्या फायदा होगा तुम्हें? सिर्फ छोटी सी खुशी होगी कि यस एग्जाम कैंसिल, हम फोकट में पास हो गए। बिलीव ऑन मी गाइस, मैं इंटरव्यू फेस कर चुका हूं, मेरा सिलेक्शन भी हो, हो गया था टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में। इतनी बड़ी इंडिया की सबसे बड़ी टेक्निकल कंपनी है जो सर्विसेज प्रोवाइड करती है सॉफ्टवेयर डेवलपर्स, बड़े बड़े बैंक, आरबीआई, सबको वो हैंडल कर रही है पूरे इंडिया के। मैंने आखिर जॉब लेफ्ट कर दी। मैं जब इंटरव्यू में गया तो वहां पे ना सीधे टैलेंट की बात करते हैं एंड then पूछते हैं कि तुमने कितने मार्क्स अचीव किए थे ट्वेल्थ में, that's it, सिर्फ मार्क्स पूछते हैं और फिर हमारा इंटरव्यू आसान हो जाता है। और वहीं पे मेरे बहुत से फ्रेंड थे जिनके मार्क्स पूछा कम थे, इंटरव्यू हार्ड हो गया, सिलेक्शन नहीं होता। आखिर ट्वेल्थ का कोई लेना देना नहीं होता, बट ट्वेल्थ के मार्क्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ट्वेल्थ के बच्चे ध्यान रखो, आने वाले 2 से 3 साल के बाद तुम ये चीज फेस करोगे। हाँ यार, जिनकी हिम्मत ही नहीं है कि हम इंटरव्यू फेस कर पाएंगे उनको क्या ही कहना है, उनके पापा का बिजनेस होगा वो सब चलाएंगे, सिंपल सी बात है। और अगर अभी मैं पोल करवाऊं ना, थोड़ा सा मुझे अब बुरा मत समझना, फैक्ट बोल रहा हूं, सच्ची बातें कड़वी होती हैं, बट सच कहूंगा क्योंकि हम लोग ने उतनी मेहनत कर रखी है तुम लोग के लिए यार, सब पानी में चला जाएगा। सच्ची बात जानते हो क्या, मैं भी तो सपोर्ट कर रहा हूं तुम्हें। अगर कैंसिल हो रही तो मैं क्या ही कर सकता हूं, हो जाएगी तो हो जाने दो, मेरा क्या लॉस है, सामने वाले का क्या लॉस है, बट तुम्हारा फ्यूचर खराब हो जाएगा, ये भी तुम थोड़ा ध्यान देना अच्छे से। अगर अभी पोल करवा दूं तो 100 में से ना 20-30% लोग कहेंगे कैंसिल नहीं करना है, पोस्टपोन्ड भी नहीं करना है, ये सब कहने लगेंगे। वो बच्चे पढ़ने वाले हैं जिनका पढ़ के नहीं हुआ है ना, ऐसा नहीं कि दोनों के पास प्रॉब्लम नहीं थी। वो थर्टी परसेंट वाले जो लोग हैं ना, उन्होंने यूट्यूब से, google से, किसी और प्लेटफॉर्म से इंफॉर्मेशन निकाल निकाल के स्टडी की है। अब बैक बेंच वाले लड़के आए फ्रंट पेज पे और मेरे को यहाँ पे कमेंट में कुछ ना कुछ कहेंगे ये हमारे खिलाफ है, ये सब वैसा। सच कड़वा ही होता है, मैं भी बैक बेंचर हूं और मुझे मालूम है कि हमेशा हमें कैसा फील होता है जब हमें कुछ नहीं आता था। मैं भी अपने टेंथ में 91% अचीव किए थे, स्टिल मैं बैक बेंचर था। अपने ट्वेल्थ में भी सेम 93, बट स्टिल मैं बैक बेंचर था। सो बैक बेंच और फ्रंट बेंच नाम की कोई चीज नहीं होती है। फोकट में हमारे स्कूल सेक्शन में दो लोगों को डिवाइड करके रखते हैं, सबके पास दिमाग होता है, सब कुछ उखाड़ सकते हैं हम दुनिया में। इतनी बात हमेशा ध्यान रखना। बात डिपेंड करती है कौन कितनी मेहनत करता है, that's it. बस इतना हमेशा ध्यान रखना अच्छे से। सो सिंपल सी बात है, आज के एज में तुम 16, 17, 18 की एज में हो यार, मैं तुमसे 2-3 साल का बड़ा हूं, ज्यादा बड़ा नहीं हूं। और मैं आपको रियलिटी बताऊं ना, तो इस वक्त तुम्हें ना फोकस करना चाहिए अपने फैमिली के बारे में, अपने घर के सिचुएशन, कैसी घर की परिस्थितियां हैं उनमें फोकस करना चाहिए। मैं आज आपको एक रियल लाइफ चीजें बताता हूं कि जब आज से 2017-18 में बिफोर लॉकडाउन, मैं तभी फर्स्ट ईयर में था, 17-18 में, ठीक है। तो जब भी मैं फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में मैं जब गया तो मेरे घर की सिचुएशंस बहुत सी सारी डाउन थी, बहुत कुछ, मतलब ऐसा नहीं कि मेरे को सोने का चम्मच मिल गया और मैं उठ के इधर पे आ गया हूं। आज 5 से 6 लाख बच्चे जान रहे हैं, ठीक है, महाराष्ट्र के सारे लोग और अच्छा खासा सब कुछ ठीक है, फेम है, सब कुछ है, भले बहुत बड़ा नहीं हूं, एकदम बहुत छोटा ही हूं, बट स्टिल जो भी किया है अब तक ना बहुत ज्यादा एकदम टैलेंटेड तरीके से फोकस किया है कैरियर में, तब जाके इधर तक आया है। अगर तुम्हारे जैसे प्रोटेस्ट करने लगूंगा, इधर जाऊंगा उधर लड़ाई झगड़ा ये सब, मैंने चीजों को एक्सेप्ट करना सीखा है, उनको इग्नोर करना नहीं। किस चीज को इग्नोर करना है, किसे एक्सेप्ट करना है वो जानता हूं। कभी-कभी गलतियां मेरे से भी हो जाती हैं, बट उन्हें उनसे फिर सीखता हूं, क्योंकि अभी मैं बड़ा हो रहा हूं और अभी मैं नई चीजें सीख सकता हूं। और यही चीज मैं तुम्हें सिखाता हूं कि हमेशा ना ऐसा नहीं है कि तुम, तुम्हें क्या लगता है तुम्हारा एग्जामिनेशन अगर कैंसिल हो जाएगा तो तुम्हें क्या मिलेगा। सिर्फ यही कहेंगे कि एग्जाम कैंसिल हो गया, बिना पेपर के पास हुआ है। आपको मालूम है अभी एसबीआई ने एक बार 2020 में वैकेंसी निकाली थी, उस वैकेंसी में सीधा सीधा लिखा था कि 2020 और 2021 के पास आउट्स को अलाउड नहीं है। तुम्हारे लिए ऐसा लिख देंगे तुम कहां जॉब करोगे? और तुम्हें लगता है कि तुम दुनिया का कोई अगर कंपनी खड़ी करने वाले रहोगे, स्टार्टअप चालू करने वाले रहोगे, तो बिना जॉब किए तुम पहली बार स्टार्टअप कर लोगे। स्टार्टअप करने के लिए पैसा चाहिए रहता है। अब भारत देश के अंदर अगर मान लो 100 लोग हैं, 100 में से 10-20% लोगों के तो बिजनेस होंगे, बाकी के 80% लोगों की जिंदगी तो पढ़ाई के ऊपर डिपेंडेंट है ना। तो थोड़ी सी चीजों को समझो, रियलिटी क्या है। अगर तुम्हारा एग्जाम कैंसिल हो जाएगा तो प्रॉब्लम में फंस जाओगे। और पिछले साल की बात करें ना तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एग्जामिनेशन कैंसिल कर दी थी। और अगर मैं पॉलिटिकल मुद्दे की बात करूं ना तो अपने महाराष्ट्र के अंदर ना दूसरी पार्टी है और सेंट्रल में दूसरी पार्टी है, और सेंट्रल वाली पार्टी ही अपने महाराष्ट्र की पार्टी को अपोज कर सकती है। बट जब सेंट्रल की पार्टी ने ही सब कुछ कर दिया तो अपोजिशन खत्म और हमारे महाराष्ट्र में भी एग्जाम कैंसिल।
सिंपल सी बात है। तो यही चीजें तुमको समझनी पड़ेगी कि रियलिटी ये है कि एग्जाम कैंसिल बिल्कुल नहीं हो सकती है। और अभी तो तुमने सुना रहेगा 15 फरवरी वगैरह को कभी-कभी मीटिंग वगैरह है, इन सब की चीजें तुम्हें मालूम रहेंगी। ये सब मैं अपने चैनल में वीडियो नहीं बनाता इन सब चीजों का, ठीक है। तो मेन मुद्दे की बात करूंगा, बहुत से बच्चे मेरे को कमेंट कर रहे हैं सर कैंसिल करवा दो, सर पोस्टपोन करवा दो। भाई मैं एजुकेशन मिनिस्टर हूं, मैं सिर्फ तुम्हें सपोर्ट कर सकता हूं। मतलब हमने पिछले साल सारे यूट्यूब के टीचर्स का ग्रुप बना करके, ठीक है, बहुत से सर हैं, सभी लोग तुम जानते हो, सबको जानते हो, सभी लोग मिल करके एक सही रास्ते से मीटिंग करके एंड then हम लोग ने अपने प्रस्ताव को रखा था। उस तरीके से अगर बात करेंगे तो होगा, हम अभी भी वैसा काम करेंगे तुम्हारे लिए, ऐसी कोई बात नहीं है। बट ऐसे थोड़ी कि वायलेंस करके एंड then कुछ चीजों को पाने का ना एक सही तरीका होता है। जैसे कि तुमको टेंथ में 90%, ट्वेल्थ में 90% कोई एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक करने का एक तरीका होता है, वैसे सब कुछ पाने का ना एक एक तरीका होता है। और कुछ ही दुनिया में ऐसे लोग होते हैं जो एक तरीके क्रिएट करते हैं, वो तुम बन सकते हो। इस चीज को हमेशा ध्यान रखना अच्छे से। तो सच्चाई को समझो, जो रियलिटी है उसे समझो, उसे एक्सेप्ट करो कि अब एग्जाम तुम्हारी कैंसिल नहीं होगी, कोई चांस नहीं है। 102% कहता हूं कि एग्जामिनेशन तुम्हारी कैंसिल नहीं होगी। इस चीज को एक्सेप्ट करो, थोड़ा कड़वा है बट एक्सेप्ट करो। एक बात बताऊं, अब साइकोलॉजिकल फैक्ट की बात करता हूं। कभी-कभी देखो हम जिस चीज से बहुत ज्यादा डिजायर रखते हैं, सपोज हमारे मम्मी पापा ने कह दिया कि चलो हम जम्मू कश्मीर घूमने जाएंगे, ये मजा आएगा, एंड then अगले दिन कैंसिल कर दिया कि अब हम कहीं भी नहीं जाने वाले हैं, तुम्हें बहुत निराशा होती है। बस वैसे ही हुआ, तुम्हें लगा कि एग्जाम कैंसिल होगी, तुमने पढ़ना बंद कर दिया, फ्री माइंड हो गया, मस्त सुकून की जिंदगी, और अब पता चल रहा है कि एग्जाम होगी तो फिर बुक की तरफ तुम पढ़ ही नहीं पा रहे हो। यार कभी-कभी ना आचार्य चाणक्य कहते हैं कि हमेशा हमें एक्सेप्ट करके जिंदगी की लड़ाई लड़नी चाहिए। आपको एक बात बता दूं, आप बड़े हो जाओगे, अभी मैं ये बात को कहने के लिए बहुत छोटा हूं, क्या पता किसी के मम्मी पापा भी इस वीडियो को देख रहे होंगे। मैं आपको एक बात बताता हूं, मैं अभी जस्ट 2021 का हूं, ठीक है, बट स्टिल मैं फ्यूचर सोचता हूं। मैं खुद और मैं तुम्हें भी ये सोचने के लिए कह रहा हूं कि जस्ट इमेजिन कि आज तुम अभी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर अपनी जिंदगी के मस्त मजे लोगे, अच्छी बात है, जिंदगी को एंजॉय भी करना चाहिए, बट तब का क्या जब तुम बड़े हो जाओगे, तुम्हारी शादी हो जाएगी, तुम्हारे भी चिल्ड्रन होंगे, तो क्या तुम उसको उसी स्कूल में भेजोगे जिसमें तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हें भेजा है? वही सरकारी स्कूल, वही गवर्नमेंट स्कूल, वैसी जिंदगी तुम भी उसे दोगे जो तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हें दी है। कुछों की अच्छी जिंदगी होगी, बट तुम क्या सोचते हो कि आने वाली जनरेशन को तुम ऐसे ही, मतलब तुम्हारी पूरी जनरेशन ही गरीब मरेगी, ऐसा सोचते हो? और एक बात बता दूं, एजुकेशन ही वो चीज है जिसके थ्रू ना आप अपने जिंदगी की बेस्ट लाइफ को बना सकते हो। एजुकेशन के महत्व को समझो, इसके बिना तुम्हारी जिंदगी एकदम खराब हो जाएगी। This is the reality. चाहे एक्सेप्ट जितना जल्दी कर लोगे उतना फायदा है, और अगर नहीं करोगे तो तुम्हारा लॉस है, ठीक है। एजुकेशन के बिना कुछ नहीं कर सकते। अब पीछे से एक बच्चा बोलेगा कि यार ऐसे कैसे कह रहे हो आप, जितने भी बड़े-बड़े अमीर लोग हैं तो क्या वो ट्वेल्थ में 90% लेके आए थे? तो शुरू में मैंने क्या बोला है, वही तो बोला, टैलेंट मैटर करता है, बट इसका मतलब ये नहीं कि एजुकेशन एजुकेशन का मतलब ये नहीं होता कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायो पढ़ लो, ये चीज आज जान लो, तुमको किसी ने बताया ही नहीं होगा। एजुकेशन का मतलब ये नहीं है कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायोलॉजी तुमको आती है, तुम बहुत बड़े सूरवीर बन गए हो, अभी जाके सूरमा बन के तीर मारोगे, इससे कुछ नहीं होने वाला। सच्चाई ये है कि तुम आने वाले मार्केट को समझो यार, स्टडी करो ना क्रिप्टो करेंसी के बारे में, स्टडी करो ना स्टॉक मार्केट के बारे में, इन्वेस्टमेंट की स्टडी करो, पैसे कमाना सोचो। सोलह सोलह सत्रह सत्रह अठारह अठारह साल के बच्चे लोग अच्छा खासा अर्निंग करते हैं। मैं मेरी खुद की बात करूं, मैं जब अठारह साल का था तो मैं वन लाख टू लाख अर्निंग करना चालू कर दिया था। अभी मैं ट्वेंटी वन का हूं, तो तुम अभी इमेजिन कर सकते हो, अर्निंग नहीं बताई जाती। और वही चीज मैं तुम्हें सिखाता हूं। अभी मैं बहुत सारे अर्निंग के सोर्सेस वाली वीडियोस भी तुम्हारे लिए लेके आऊंगा, उन सब में फोकस करो। पढ़ाई क्यों कर रहे हो? पैसा कमाने के लिए ना। अभी मेरे पास यूट्यूब है, मैं अनअकैडमी में पढ़ा रहा हूं, मैं और जगह पढ़ा रहा हूं, ठीक है, लेकिन उसके अलावा मैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कर रहा हूं, मैं फ्रीलांसिंग कर रहा हूं, मैं स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा हूं, मैं क्रिप्टो की लर्निंग कर रहा हूं, बहुत सारी चीजें सीख रहा हूं, खुद भी पढ़ रहा हूं, देन उसके बारे में रिसर्च करके उनमें इन्वेस्ट कर रहा हूं। अभी एनएफटीज आ रही है, उसके बारे में कुछ सोच रहा हूं कि कुछ एनएफटीज क्रिएट करूं एंड देन उसको इन्वेस्ट करूं, पैसे कमाऊं। Earning is very very important one यार। अगर तुमको एकदम जीरो जगह से उठना है ना तो बहुत आगे जाना पड़ेगा। और मेरे जैसे घर की सिचुएशन तुम्हारी भी किसी ना किसी की होगी। मेरे पापा की सैलरी एक महीने की सिर्फ टेन थाउजेंड थी, उसके सिर्फ टेन थाउजेंड में हम लोग दो हज़ार अठारह उन्नीस तक अभी मुंबई में रहते थे हम लोग कैसे कैसे करके, और अभी हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। मैंने बहुत कुछ कर दिया है भगवान की हेल्प से, जितना मैंने खुद से सीखा है। बट एक चीज मुझे पता चली ना यार, कि अगर मैं सिर्फ टेंथ और ट्वेल्थ के दम पे कुछ कर पाता तो मैं कुछ नहीं कर पाता। जितना भी है मैंने टेंथ और ट्वेल्थ का एक्सपीरियंस लिया है और उसके परसेंटेज के थ्रू मेरे सिलेक्शंस हुए हैं। बाद में भले मैंने कंपनी छोड़ दी, बहुत सारे लोग कर रहे हैं कंपनी में भी काम, अब सब एक जैसे तो नहीं होते। अब तुम मेरे जैसे कॉपी करके खुद तो नहीं बन सकते ना, तुम कुछ अलग कर सकते हो बट तुम मेरे जैसा नहीं बन सकते ना मैं तुम्हारे जैसा बन सकता। तो इन चीजों को समझो, रियलिटी को। मैं तो कहूंगा कि offline एग्जाम होगी और होनी भी चाहिए। और दूसरी बात, इसके बहुत ज्यादा फायदे हैं, एंट्रेंस एग्जाम में तुमको बहुत हेल्प मिलेगी। और तीसरी बात ना, टाइम पर एग्जामिनेशन हो रही है, हाँ थोड़ा तुम्हें टाइम मिलना चाहिए, थोड़ा सा पोस्टपोन्ड हो, हो जाए, वो जहां तक मुझे भी लगता है कि हो जाएगी एग्जामिनेशन पोस्टपोन्ड, एक महीने का तुम्हें मिनिमम टाइम मिल सकता है, ठीक है। बट जहां तक ऐसा है ना कि नहीं देंगे, वो टाइम भी नहीं देंगे, वो ऑन टाइम पेपर लेंगे, क्योंकि दूसरी स्टेट है ना जो, वो ऑन टाइम पेपर ले रहे हैं। Delhi, UP, Bihar, south India, Rajasthan, Madhya Pradesh, Odisha, Chhattisgarh, ये सब ना ऑन टाइम पेपर ले रहे हैं, नो पोस्टपोनमेंट। तो भला अपने यहाँ के लोग कैसे, अगर यहाँ की गवर्नमेंट अगर पोस्टपोन कर देगी, अपोजिट पार्टी तुरंत चढ़ जाएगी, भाई पोस्टपोन करके बच्चों की जिंदगी बर्बाद कर दिया तुमने, फिर तुम इधर उधर घूमोगे कि किसकी बात सुनूं। तो थोड़ी सी चीजों को, रियलिटी को समझ लो और आगे बढ़ो, क्योंकि अब मुझे भी नहीं लगता कि एग्जाम कैंसिल होगी। मैं तो तुम्हारे सपोर्ट में हूं, ठीक है, अगर तुम प्रोटेस्ट करते हो वो भी ठीक है, बट वायलेंस करते हो वो गलत है। दूसरी बात, तुम अपनी डिमांड को रख सकते हो, शांति के साथ जा करके बोल सकते हो मैम को और जिसको जहां भी है, तुम बच्चे भी जा सकते हो, सबको अलाउड है, परमिशन लो, अपॉइंटमेंट लो, जाओ मिलो, अपनी प्रॉब्लम बताओ। मैम ने तो खुद कह दिया कि आओ प्रॉब्लम बताओ। रही बात ऑनलाइन एग्जाम की, अब बहुत से बच्चे बोलते हैं हमारा ऑनलाइन एग्जाम लो। अभी एक क्वेश्चन पूछ लूंगा ना, भले वो सीएस का स्टूडेंट होगा, कि चलो मुझे बताओ कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन में जो इंटरनेट एड्रेस अप्लाई होता है उसके अंदर आईपी एड्रेस क्या होती है, कौन कौन से टाइप के प्रोटोकॉल्स हैं, कौन से network, exactly what is the meaning of protocol, you don't know, but you have to give online examination, how is this possible? तुम्हें ये नहीं पता है तो तुम बताओ ना, जो किसी दूसरे गांव खेड़े का बच्चा वो कैसे ऑनलाइन एग्जामिनेशन दे पाएगा? अब आप बोलोगे फिर वो ऑनलाइन पढ़ाई कैसे कर पाएगा? तो ये प्रॉब्लम है, सिर्फ महाराष्ट्र में प्रॉब्लम नहीं है, हर जगह पूरे दुनिया के हर एक कॉलेजेस में प्रॉब्लम है, हर जगह प्रॉब्लम है। इन्हीं प्रॉब्लम से, इन्हीं समस्याओं से तो हमें निकल के आगे बढ़ना होता है, और तुम सारी चीजें सामने वाले के ऊपर ब्लेम कर दोगे, ऐसा नहीं है। कुछ बच्चे तो हैं ना जिन्होंने पढ़ाई की है, तो उन्होंने कैसे की है? तुमने हार मान ली, उन्होंने हार नहीं मानी, वो आगे बढ़ गए। और जिसने हार मान ली वही लड़ाई करता है। अब आप ही को बताता हूं मैं, मैं जिस कॉलेजेस में था वहां पे सत्तर अस्सी बच्चे थे, वहां से सिर्फ बारह से पंद्रह लोग का सिलेक्शन हुआ था। जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ वो तो बेरोजगार घूमेंगे ना, तो बाद में कहेंगे कि हमको गवर्नमेंट रोजगार नहीं दे रही है, हमको एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल रहा है, अनएम्प्लॉयड है। अरे भाई अनएम्प्लॉयड हो, पढ़ाई लिखाई नहीं किया है, अच्छे नहीं मार्क्स आए, अच्छे अचीवमेंट नहीं किए, टैलेंटेड नहीं हो, तो कहां से तुमको कंपनी जॉब देगी? और फिर बाद में तुम फाइटिंग करो, आंदोलन करो, बस यही कुछ हाल है। बैक बेंच में बैठ के पढ़ाई नहीं की एंड then उसके बाद आंदोलन। मैं ये नहीं कहता कि तुमको मौका नहीं मिला, मौका मिला है, पोस्टपोन तुम्हें एग्जाम के लिए टाइम जरूर मिलना चाहिए, बट cancellation पॉसिबल ही नहीं है। अब तुम मुझे कमेंट में मेरे खिलाफ बोलोगे ऐसा है वैसा है, मैं क्या करूं? एग्जामिनेशन कैंसिल नहीं होगी, ऑनलाइन भी पॉसिबल नहीं है। तीस चालीस लाख बच्चों का पेपर कैसे ऑनलाइन पॉसिबल हो सकता है? It is not possible यार। और मैं एंग्री मैन नहीं हूं कि मैं गुस्से में हूं, मेरी आवाज ही ऐसी है। <laughs> ठीक है, तो इसलिए मैं तुम्हें कह रहा हूं, तो चीजों को थोड़ा सा ध्यान में रखो, समझो चीजों को, अर्निंग करने में फोकस करो, चीजों को अर्न करो, लर्न करो, सीखो। जितनी लर्निंग करोगे उतनी अर्निंग करोगे। और एक बात बताऊं, आज तो चलो आपको एक रियल बताता हूं स्टोरी। जब भी मैं गांव गया, गांव में मेरे बहुत से फ्रेंड हैं वहां पे, जो हम, हम लोग गांव में गुरुकुल में पढ़ते थे। पांचवी क्लास तक मैं गुरुकुल में पढ़ा हूं, मेरी स्कूलिंग नहीं। फिर मैं यहाँ मुंबई में आ गया, यहाँ पे मैंने दसवीं तक की पढ़ाई की। जब मैं गांव में जाते हैं ना, तो बाजू के जो अंकल लोग रहते हैं ना, बहुत खतरनाक तरीके से टॉन्ट करते हैं, बोलते क्या पढ़ा है? तो पापा बोलेंगे उनके, मेरा तो सबसे लक्षण मेरा अलग है मैटर, उन लोग की बात कर रहा हूँ, क्या किया इसने? कंप्यूटर science किया है। अच्छा, तो वो कैसे बोलते हैं आपका बेटा भी कंप्यूटर science किया है, जॉब क्यों नहीं करता है कहीं? फिर वो बेचारा सर नीचे करके उसके पापा चले जाते हैं। क्यों ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जॉब ही नहीं मिली है उन्हें। अब पढ़ाई नहीं तो जॉब कहां से मिलेगी? एक बात हमेशा ध्यान देना कि जब तुम बड़े हो जाओगे, जब तुम इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस साल के हो जाओगे, तो तुमसे तुम्हारी अर्निंग पूछी जाएगी, तुम कितना कमाते हो, तुम क्या करते हो, ये पूछा जाएगा तुमसे, ना कि तुमने ट्वेल्थ में कितने परसेंटेज लाए थे। ट्वेल्थ वाले बच्चे इमेजिन करो तुमने टेंथ में कितने परसेंटेज लाए, तुमसे कोई पूछता है आज के वक्त में? नहीं। और आपको एक बात बता दूं मैं, सच्ची बात जो कि इंपॉर्टेंट है, जितने भी ट्वेल्थ के बच्चे हो, ट्वेल्थ के बच्चे तुम सब पास हो जाओगे। तुम्हें मालूम है तुम्हें प्रैक्टिकल का एग्जामिनेशन का ही थर्टी से फोर्टी परसेंट तुम्हें मिलेगा, थर्टी से फोर्टी परसेंट तुम्हें प्रैक्टिकल के मिल जाएंगे। तुम्हें सेल्फ सेंटर अलॉट हुआ है, तुम्हें सेल्फ सेंटर अलॉट हुआ है, तुम्हें मालूम है खुद के ही सेंटर में बैठ के पेपर देना है। सोचो तुम्हारे खुद के टीचर्स रहेंगे तुम्हारे प्रैक्टिकल एग्जाम में, और अस्सी में से ना तुम आराम से तीस चालीस आराम से निकाल लोगे, और तीस चालीस इधर से मिल जाएगा तुमको, आराम से सिक्सटी सेवेंटी एटी परसेंट मिलेंगे नॉर्मल बच्चे को, Topper को नाइंटी प्लस जाएगा। उल्टा तुम ना अगर रियल में पेपर होता तो तुम उतने परसेंटेज नहीं निकाल पाते, सच कह रहा हूं मैं, मजाक नहीं कर रहा हूं। तो अच्छा नाम भी हो जाएगा कि offline पेपर है और मार्क्स बूस्ट होगा, ज्यादा परसेंटेज तुम्हें मिलेंगे। और रही बात पेपर की ना, वो बहुत आसान रहेगा पेपर, पेपर हार्ड नहीं बनेगा, पेपर बहुत आसान रहेगा, इजी इजी क्वेश्चंस आएंगे। हाँ, लेकिन अगर आप वो भी नहीं कर पाओगे तो जिसको कुछ नहीं आता उसके लिए हर एक पेपर हार्ड रहता है, तो वो तो कम से कम कर लो। हजार बार चिल्लाता हूं, एक्सरसाइज, क्वेश्चन बैंक, प्रैक्टिकल के कुछ क्वेश्चंस एंड थियरी कॉन्सेप्ट, मेरे वन शॉट सारे के सारे देख लो एक बार, टाइम लगता है। छह दिसंबर से वन शॉट स्टार्ट कर दिया था, बच्चों को टाइम मिले, पढ़ पाए, पूरा खत्म कर पाए। केमिस्ट्री पूरी खत्म हो गई वन शॉट की, फिजिक्स के सिर्फ चार चैप्टर बाकी हैं, बायोलॉजी के सिर्फ पांच चैप्टर बाकी हैं। पंद्रह से तुम्हारा प्रैक्टिकल है ट्वेल्थ वालों का, टेंथ वालों का पंद्रह मार्च से पेपर है। तो थोड़ा इमेजिनेशन करो और एक बार बैठ के शांति से घर में सोचो कि क्या मेरा एग्जाम कैंसिल होगा तो मेरी जिंदगी क्या होगी, और अगर मैं offline पेपर दूंगा तो मेरी जिंदगी क्या होगी। एक बार ये सोचो एक बार, एंड then फिर आगे बढ़ो। और अगर इस तरीके से अचीवमेंट करोगे बहुत आगे जाओगे। बाकी तुम्हारे हाथ के ऊपर है, तुम्हारे किस्मत के ऊपर है, तुम्हारे कर्म तुम्हें बताएंगे कि तुम कितना आगे जाओगे। वरना ऐसी ही जिंदगी काटनी है तो ठीक है, फिर करो एंजॉय, मेरा क्या है। तो चीजों को थोड़ा ध्यान दो, पेपर आसान होंगे, मस्त पास हो जाओगे, डरो मत, क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन सॉल्व करो, वन शॉट के सारे वीडियोस देखो, लाइन टू लाइन देखो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ठीक है। और पढ़ाई में ज्यादा फोकस करो। हम लोग मॉडल पेपर, अभी क्वेश्चन मैराथन बहुत कुछ लेके आएंगे, एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन भी मैं करवा के दूंगा तुम्हारी सीईटी की, तो वो भी करवाऊंगा। टेंथ वाले बच्चों के लिए बहुत कुछ प्रोवाइड करूंगा अभी तो, क्योंकि जैसे जैसे पेपर आएगा तो मस्त पढ़ो ना, पढ़ाई में मजा है। तुम सोचो ना, तुम दूर भाग रहे हो, नॉलेज गेन करने से दूर भाग रहे हो।
तुम्हें मालूम भी है ये, बहुत से बच्चे बहुत आगे जा सकते हैं। तुम्हें भी मैं वही बता रहा हूं, please focus on your career, think about your career. दूसरों के इन्फ्लुएंस करने में मत पड़ो। आपको बताऊं, जब हम मच्छी मार्केट में जाते हैं तो वहां पे कुछ मच्छियां गंदी होती हैं। हम मतलब मैं नहीं जानता, मैं प्योर वेजिटेरियन, ठीक है, बट मैं एग्जांपल दे रहा हूं। तो कुछ मच्छी गंदी होती है तो उसे नहीं लेते, कुछ बच-, मच्छी बास मारती है, कुछ ताजा होती है उसे ही लेते हो। बस एक स्कूल में बच्चों का भी यही हाल है, कुछ गंदे बच्चे जिन्हें कोई नहीं पूछता, लेकिन वो अपनी जिंदगी के मजे अच्छा खासा लेते हैं, फिर बाद में जिंदगी उनके मजे लेती है। और कुछ बच्चे अपनी लाइफ में स्ट्रगल करते हैं और बाद में वो मजे लेते हैं। समझा? इस बात को ध्यान रखना, बहुत गहराई वाली बात बोली है मैंने, अच्छे से सोचना और आगे बढ़ना, इस बात को समझना। अगर तुम कहते हो कि बिल गेट्स ने कौन सा कॉलेज की डिग्री ली है, अच्छी बात है, लेकिन आज एक बात सुन लेना कि उस बंदे के घर में लाइब्रेरी में सात हजार किताबें रखी जिसे उस इंसान ने पढ़ रखा है। एक हफ्ते के अंदर एक किताब बंदा खत्म करता है। नॉलेज गेन करने की बात कर रहा हूं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स ही सिर्फ नहीं है नॉलेज, नॉलेज गेन करने की बात कर रहा हूं। पढ़ो ना the atomic habits, the power of subconscious mind, rich dad poor dad, ऐसी किताबें पढ़ो ना, ए गुड इन्वेस्टमेंट, बहुत सारी किताबें हैं यार, इन किताबों का नॉलेज गेन करो ना, इन्हें पढ़ो। लेकिन अभी बोर्ड में फोकस करो, after board, after entrance examination इन किताबों को पढ़ो, आगे बढ़ोगे, बहुत आगे बढ़ोगे। क्यों कोई इंसान की पर्सनालिटी एकदम बेस्ट होती है, को-, क्यों कोई इंसान अच्छा खासा अपनी लाइफ में अचीव करता है और तुम उन्हें इंस्टाग्राम की रील में देख के और बस सलाइवा अंदर लेते हो कि काश मैं भी ऐसा होता, काश ये इंसान मेरे को मिल जाता। तुम यही सोचते हो, क्यों ऐसा सोचते हो, तुम क्यों नहीं बन सकते? बस जो बीच की लकीर है ना, जो बीच की दीवार है, वो इतनी है कि वो मेहनत करता है और तुम उसको देखते हो, तुम जिंदगी के मजे लेते हो, वो जिंदगी की वाट लगा देता है। मतलब इतना खतरनाक मेहनत करता है कि उसे जिंदगी को देना ही पड़ता है सब कुछ कि ले भाई तू डिजर्व करता है। इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। और तुम पीछे भाग रहे हो किसी एक इंसान के कहने के वजह से। सो, मेरा किसी से कोई ये नहीं है, मैं तुम्हारे अभी भी सपोर्ट में हूँ। पोस्टपोन्ड एग्जाम मैं सपोर्ट करता हूँ, पोस्टपोन्ड नहीं हुई, पंद्रह फरवरी तक तुम्हारा रिजल्ट आएगा कि क्या होगा बता देंगे सब लोग। उसके बाद हम सारे यूट्यूब के टीचर्स फिर से मिलके फिर से जाके प्रपोजल्स देंगे, पोस्टपोन्ड एग्जामिनेशन करवाएंगे, पॉसिबल ट्राई करेंगे। वैसे मुझे लगता है कि जहां तक हो जानी चाहिए, बट कोई अभी फिक्स न्यूज नहीं है तो हम कह नहीं सकते कि क्या होगा, but still we have to try, ठीक है। तो एक सिंगल ट्राई तो बनता है। अभी अभी देखो मैंने आपको हर वक्त सपोर्ट किया है, मैं, मेरी पूरी टीम सब कुछ आपको सपोर्ट करती है हमेशा के लिए, क्योंकि हमने मेहनत की है तुम्हारे लिए। छह दिसंबर से लगातार वन शॉट लाइव रगड़ा रगड़ एकदम लगा के रखा हूं मैं, और पूरे साल भर पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायो एक सिंगल चैनल में तुमको मैंने सब सिखा के दिया है।
किसी चैनल में तुमको पूरा का पूरा सिलेबस एक जगह पे नहीं मिलेगा। पूरा का पूरा syllabus, model paper, DPP, daily practice problem, test series सब कुछ प्रोवाइड किया है विद प्रॉपर नोट्स। टेलीग्राम के लिंक में सब नोट्स दिया है। बच्चे यहां तक इतने आलसी हैं कि ढूंढ नहीं सकते कि नोट्स उन्हें वहां पे मिल जाए। हम बना करके इतना डालते हैं, फिर हम उन्हें आके सामने भी दे नोट्स की यहां रखिए ले लो। टेलीग्राम डाउनलोड करके ज्वाइन नहीं कर सकते। बच्चों को ऑनलाइन पेपर देना है, वाह, अब क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो और ऑनलाइन पेपर हुआ ना, तुम सब फेल हो जाओगे, बात लिख के ले लो, क्योंकि एमसीक्यू फॉर्म में होगा। और जो तुम सोच रहे हो ना कि आमचे ऑनलाइन पेपर व्हायला पाहिजे, ऑनलाइन पेपर हो जाएगा, google में एक भी आंसर नहीं मिलेगा, तब मुंह बना के बैठे रहना, तब और फेल हो जाओगे। offline में अच्छा है, पास हो जाओगे कम से कम। रियलिटी को समझो। अब वो सब मुद्दे मुझे नहीं बोलना, क्योंकि एक टीचर भी हूं ना, एक बंदा भी हूं, एक इंसान भी हूं और एक फ्रेंड भी हूं तुम सबका, तो इसलिए ठीक है। तो ऑलवेज बी हैप्पी। और आप सबको ये वीडियो बहुत ही कड़वी और अच्छी लगी होगी, ठीक है। तो कमेंट में बताना कि तुम्हारे विचार क्या हैं, डेफिनेटली बताना। और मेरा यही है कि तुम्हारे को एग्जाम का टाइम मिलना चाहिए, और देखते हैं कि मिलेगा कि नहीं मिलेगा एग्जाम के लिए टाइम, अब वो तो बात की बात है, पता चलेगा बाद में, बट ठीक है, टाइम तो पक्का मिलना ही चाहिए, बट नहीं मिला तो फिर क्या ही कर सकते हैं। तो तुम लोग अपना 15 फरवरी से प्रैक्टिकल के लिए रेडी रहो, और 4 मार्च से तुम्हारा पेपर है ट्वेल्थ वालों का, रेडी रहो 3-4 मार्च से, और टेंथ वाले 15 मार्च से रेडी रहो पेपर के लिए। सब बच्चे रेडी रहो, मस्त पढ़ते रहो, वन शॉट वीडियो देखते रहो, रिवाइज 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 पे फोकस करो, स्ट्रेटजीज की वीडियोस देखो, टाइम टेबल के साथ अच्छे से पढ़ाई करो, बहुत आगे जाओगे। जिंदगी के मजे सब लेते हैं और सब कुछ एक दिन आगे बढ़ते हैं, तुम भी आगे बढ़ोगे, कोई भूखा नहीं मरेगा जिंदगी में, इस बात को ध्यान रखना। और हमेशा हैप्पी माइंड के साथ विदाउट एनी स्ट्रेस, जितना पढ़ के होता है उतना पढ़ो, ज्यादा टेंशन नहीं लेने का, मस्त बिंदास मजे नहीं लाइफ जीने का और आगे बढ़ने का, खुश रहने का, लेकिन अपने कैरियर के लिए हमेशा एक स्ट्रांग पॉइंट, एक स्ट्रांग डिसीजन लेके आगे चलने का, खुद को कंट्रोल करने के साथ डिसिप्लिन से आगे बढ़ने का, कैरियर से नो कॉम्प्रोमाइज, क्योंकि जिंदगी में तुम्हें वही सब कुछ दिलाएगा। आज दूसरे की बाइक देखते हो, तुम्हें भी लगता है मेरे पास ही बाइक आ जाए, पर यह नहीं सोचते कि उसके पास बाइक कहां से आई होगी। इमेजिन, इमेजिन, सोचो। तो ये सारी बातें आपको सोचनी पड़ेंगी। कैरियर के लिए ध्यान दो, स्टडी करो, मेरे से कांटेक्ट करो, मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा कैसे क्या करना है। मैं ऐसी वीडियोस भी लाने वाला हूं अलग चैनल बना करके कि तुम्हें कैसे तुम अर्निंग कर सकते हो। 100 से 200 तरीके अलग अलग वीडियोस में प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। अब इसके पीछे मत पड़ जाना, बताओ बताओ बताओ, टाइम आने पे बताऊंगा, ठीक है, टेंशन मत लो। तो बहुत कुछ है यार, स्टडी की है मैंने उतनी, तुम्हें भी वो चीज बताऊंगा। फोकस है अर्निंग पे, वो तुम्हें भी करवाऊंगा, तुम्हें भी दिलाऊंगा, आगे बढ़ाऊंगा तुम्हें भी, ठीक है। सो अपने मम्मी पापा का नाम रोशन करो, अपने घर की गरीबी दूर करो, सिचुएशन बदलो, बहुत आगे बढ़ो, इंडिपेंडेंट बनो। तुम्हें भगवान भी तुम्हें देखेंगे ऊपर से, कहेंगे यार क्या रिवोल्यूशनरी बंदा है, ठीक है। So thank you so much for watching this video, thanks a lot. मिलेंगे अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।